परिचाए पिता जी हमारे घर का दर्वाजा कितना कमजोर और रूखा देख रहा है हाँ बेटे ये दर्वाजा आठ से दस वर्ष पुराना है किन्तु पिता जी ये दर्वाजा इतना कमजोर क्यों हो गया है बेटे ये संक्शारण के कारण हुआ है संग्शारण वो क्या होता है पिता जी? अच्छा पिता जी अब मुझे संग्शारण के बारे में पता चल गया है पिता जी क्या आप मुझे इसके बारे में और अधिक बता सकते हैं? हाँ बेटे और अधिक जानने के लिए आज हम लोग वैदुत रसायन के बारे में अध्यान करेंगे उत्तेशे इधन सेल के बारे में चानना संग्शारण को परिभाशित करना जंग लगने के वैदुत रसायन सिध्धान्त का विशलेशन करना और संग्शारण के रोग थाम की व्याख्या करना वैदुत अभघटन वैदुत अभघटे या इसके जलिये विलियन में वैदुत धारा की प्रवासे होने वाले रासायनिक अभघटन के प्राकरम को वैदुत अभघटन कहते हैं वैदुत अभघटनी सेल वो पात्र जिसमें वैदुत अभघटन का प्राकरम संपन होता है वैदुत अभघटनी सेल कहलाता है इसमें एक वैदुत अभघटनी टैंक होता है जो किसी अचालक पदार्थ की बनी होती है वैदुत अबघट्टे द्रव अवस्था में या जलिये रूप में वैदुत अबघट्टी टैंक में लिया जाता है तथा इसमें दो इलेक्ट्रोनिक चालक निमजित होते हैं इलेक्ट्रोडों को दिश्ट धारा के स्रोज से संपर्कित कर दिया जाता है वैसे इलेक्ट्रोड जो बैटरी के रण सिरे से संपर्कित होता है कैथोड कहलाता है तथा बैटरी के धन सिरे से संपर्कित इलेक्ट्रोड हैनोड कहलाता है वैद्वत अबघटन की क्रिया विधी जब किसी वैद्वत अबघट को किसी उचित विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाता है जब विद्वत धारा प्रवाहित की जाती है तो आयन आरोपित विभुवांतर के प्रती अनुक्रिया करते हैं तथा विप्रीत आवेश वाले इलेक्टोडों की ओर गती करते हैं अता रिन आवेश कैथोड की ओर तथा धन आवेश एनोट की ओर चला जाता है अपने नियत इलेक्टोर्ट पर पहुँच कर आयन अपना आवेश त्याक कर उदासीन कन बनाते हैं रिन आवेश कैथोर्ट से इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं जबकि धना वेश एनोट को इलेक्ट्रोन प्रदान करते हैं अता एनोड पर आक्सी करण जबकि कैथोट पर अफकरण होदा है। वैदुद अबघटन के उत्पाद मुख्यता निम्नकारकों पर निर्भर करते हैं। वैदुद अबघट के बदार्थ की प्रकृति यदि वैदुद अबघटन वैदुद अबघट की द्रवावस्था अथवा जलिये विलियन में होता है, तो इलक्टोडों पर निर्मित उत्पाद भिन्न होते हैं। वैदुद अबघट में प्रयुक्त इलक्टोडों के प्रकार। यदि प्रयुक्त इलक्टोड अक्रिय है तो ये अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है या यदि इलक्टोड अभिक्रिया शील हों तो ये इलक्टोड अभिक्रिया में भाग लेता है तब वैदुत अभघटन के उत्पाद भिन होते हैं वैदुत अबघटन के उत्पाथ, वैदुत अबघटनी सेल में उपस्थित, विभिन आॉक्सी कारक एवं अपचायक स्पिशीज एवं उनके मानक इलेक्ट्रोड विभुवों पर निर्भर करते हैं जब कोई वैदुत रासायने कभिक्रिया कतिकी ये रूप से इतने धीमे होती है कि ये घटित होता कतित नहीं होता है, तो कुछ अधिरिक्त विभाव जिसे अधी विभाव कहते हैं, ऐसे प्राक्रम को घटित होने के लिए लगाना पड़ता है विलियन का सांद्रन भी वैदुत अबघटन के उत्पात को प्रभावित करता है फैराडी के वैदुत अबघटन के नियम फैराडी के वैदुत अबघटन के प्रतम नियम किसी इलेक्ट्रोट पर निक्षेपित, मुक्त या घुले पदार्थों की मात्रा वेदृत अबघटे विलियन या गलित प्रवाहित विद्धत धारा की मात्रा के समानुपाती होती है M, Q के सीधे समानुपाती होती है जहां M, निक्षेपित या गुले पदार्थों की मातरा है Q, विद्धत धारा की मातरा है हम जानते हैं कि Q बराबर IT है M भी IT के सीधे समानुपाती होती है इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है M बराबर ZIT जहां Z पदार्थ का वैदुत रसायनिक तुल्यांक कहलाता है। किसी वैदुत अबघट्टे गलित या विलियन से प्रवाहित एक कुलोम की विद्धारा से निक्षेपित या घुले पदार्थों की मात्रा को Z से परिभाशित करते हैं। फैराडे के वैदुत अबघटन के दुथिये नियम। जब भिन्न भिन्न वैदुत अबघट से होकर विद्धारा की समान मात्रा को प्रवाहित किया जाता है, तो इलेक्टोर्डों पर मुक्त पदार्थों की मात्राएं उनके रासायनिक तुल्यांक के दरफिमान के पाती होती हैं, फैराडे के वैदुत अबघटन के नियम पर उधारण, चलिए, फैराडे के वैदुत अबघटन के नियम पर एक उधारण लें, किसी धात्विक पात्र जिसका कुल प्रिष्ठी एक शेत्रफल 900 वर्ग सेंटीमीटर है, पर 0.5 एंपियर की विद्ध धारा को दो घंडे तक प्रवाहित करने पर सिल्वर का विद्ध निक्षेपन होता है, निक्षेपित सिल्वर की मुटाई ग्याद कीजिए, चलिए इस वर्क सेंटीमीटर, आई पराबर 0.5 एंपियर, हम जानते हैं कि निक्षेपित सिल्वर का द्रवेमान, एम पराबर ZIT से प्राप्त होता है, इन मानों को रखने पर हमें, एम पराबर 4.09 ग्राम घं सेंटीमीटर प्राप्त होता है, हम जानते हैं कि V पराबर M अटी इन मानों को रखने पर हमें V पराबर 0.3857 ग्राप्त होता है, मान ले की निक्षेपित पतार्द की मुटाई x सेंटीमीटर है, हम जानते हैं कि x पराबर V अटी मानों को रखने पर हमें x पराबर 7.67 και गुणा 10 की घात रिण 4 सेंटीमीटर प्राप्त होता है। धात्विक पात्र पर निक्षेपित सिल्वर की मुटाई 7.67 गुणा 10 की घात रिण 4 सेंटीमीटर है। बैटरियां कोई बैटरी जिसका विद्धित उर्जा के सुरोत के रूप में प्रयोग होता है। मुलता एक विद्धित रासाइनिक सेल है। जिसमें रेडॉक्स अभिक्रिया की रासाइनिक उर्जा विद्धित उर्जा में रुपांतरित होती है। बैटरी श्रेडी करम में चुड़े तो या तो से अधिक गेलवेनी सेलों की वैवस्था को प्रदशित करता है। बैटरियों के प्रकार विविदिव वैवसाईक बैटरियों को वरिहत रूप से दो प्रकारों में वर्गिक रिद करते हैं। प्रात्मिक बैटरियां प्रात्मिक बैट्रियां लंबी अवधी के बाद रासाइनिक अभिक्रिया के रुख जाने से निश्क्रिये हो जाती हैं इसे पुना आवेशित या पुना प्रयोग में नहीं लाया जा सकता है उधारन के लिए शुष्क सेल तथा मर्कुरी सेल संचायक बैट्रियां तथा बैट्रियां को बार बार प्रयोग में लाया जा सकता है उधारन के लिए लेड संचायक सेल, निकेल कैडमियम संचायक सेल शुष्क सेल इस सेल में जिंक का बेलनाकार पात्र होता है जो एनोड का ही कारिक करता है इसका कैथोड कार्बन की छड़ होती है जो चूनित MNO2 तथा कार्बन से घिरी होती है इलेक्टरोडों के बीच का स्थान अमोनियम क्लोराइड NH4Cl तथा ZNCl2 के नाम पेस से भरा होता है बेहतर विद्ध संपर्ग के लिए ग्रिफाइट की छड़को पीतल की टूपी पहना दी जाती है तथा बिलन को ऊपर से पिच से बंद कर दिया जाता है जिंक को वायूमंड लिए ऑक्सीजन से सुरक्षा देने के लिए जिंक पात्र को कार्डबोर्ट से ढग दिया जाता है सेल का विभव लगभग 1.50V होता है शुष्क सेलों का टॉर्चों, ट्रांजिस्टर, रेडियों, खड़ियों इत्यादी में उप्योग होता है मर्कुरी सेल मर्कुरी सेल में जिंक मर्कुरी अमलगम का एनोड होता है तथा HGO तथा कार्बन का पेस्ट कैथोर्ट का कार्य करता है वेद्द अब घटे KOH तथा ZNO का एक पेस्ट है वे अपने विसर्जन के दोरान 1.35V का आचर विभव उत्पन करता है इसके जीवन काल में सेल का विभव अचर रहता है क्योंकि समक्र सेल अभिक्रिया में कोई भी ऐसा आयन नहीं होता है जिसकी सांद्रता विलियन में होने के कारण सेल की संपून कारय अवधी में बदल सकती हो मर्कुरी सेल का हिर्दय पेस मेकरों, घड़ियों, कैमरों, श्रवन यंद्रों इत्यादी में व्रहत पैमाने पर प्रयोग होता है लेट संचायक बैटरी इसमें समानिता 6 वोल्टेक सेल श्रणी क्रम में जुड़े होते हैं प्रतेक सेल में एनोड इस्पंजी लेट से बना होता है तथा कैथोड लेट डाइयोक्साइड से भरा लेट का एक क्रिट है वैदुत अब घटे H2SO4 का विलियन है जो द्रविमान का 38 प्रतिशत होता है बैटरी के डिस्चार्ज के तौरान अभिकरिया में सल्फ्यूरिक अमल की खपत होती है तथा जिसके परिणाम सरूप अमल का घनत्व गिरता है जब विलियन का घनत्व एक तशमलाव दो शूनने ग्राम प्रतिखन सेंटिमीटर के नीचे किरता है तो बैटरी को रिचार्ज करने की जरूरत परती है जब किसी बाहे दिश्ट धारस रोच से बैटरी को विद्ध उर्जा किया पूर्थी होती है तो सेल विद्ध अब घटनी सेल की तरह कारे करता है तथा रासाइनिक अभिकरिया होती है किन्तु एलेक्टरोड अभिकरियाएं बैटरी के डिस्चार्ज के दौरान होने वाली अभिकरिया के विपरेत अभिकरिया करती है सेल की धारा आउटपुट को बढ़ानी के लिए एनोड तथा के अधोड को एक आंतर क्रम से प्यवस्थित किया जाता है तथा एक दूसरे से कुछालग पदार्थों के स्तरों से प्रथक कर दिया जाता है प्रतेक वोल्टेक सेल में विपवान तर लगभग दो वोल्ट की होती है जिससे आउटपुट बारा वोल्ट हो सके बैटरी के छे सेल श्रणी क्रम में जुड़े होते हैं निकल, कैडमियम, सुंचाइक बैटरी इस प्रकार के सेल में एनोड कैडमियम का बना होता है तथा कैथोड में धातू ग्रेट होती है जिसमें निकल आकसाइड होता है वैदुद अब खटे के ओएच काविलियन है सेल की वोल्टेज लगभग 1.4 वोल्ट होती है बैटरी के डिशार्ज के दौरान कोई गैसी उत्पात नहीं बनता है तथा ठोस उत्पात बनता है जो इलेक्ट्रोन से चिपके होते हैं जिसे आविशन प्रक्रियाद्वारा पुना रूपांधरित कर लिया जाता है इन सेलों को प्योग व्रहत रूप से इलेक्ट्रोनिक खड़ियों तथा केलकुलेट्रों में होता है इन्धन सेल इन्धन सेल विद्ध रासाइनिक सेल है जिसमें आवक्सी क्रित होने वाले पदार्थ वैदुत अपखटे या इलेक्ट्रोनिक पदार्थ नहीं होते हैं बलकि एक बाहता आपूर्ती करने वाले पदार्थ हैं जिसका उप्योग श्रामण यंद्र में इन्धन के रूप में हो जकता है इन्धन सेल इन्धन की रासाइनिक उर्जा को बिना उश्मा इंजन के प्रयोग से सीधे विद्ध उर्जा में उरुपांधरित करने की एक योगती है हाइडोजन जैसे पारमपरिक इन्धन की नियंत्रित सतित आपूर्ती का आपूर्ती का अक्सीकरन एनोट पर तथा ऑक्सीजन जैसे दहन के पारमपरिक पोशक की आपूर्ती का अपचयन कैथोड पर होता है सेल में जब तक हाइडोजन तथा ओक्सीजन की आपूर्थी वोती रहती है, सेल चलता रहता है इधन सेल किसी प्रकार की प्रदूशन समस्याएं उत्वन्न नहीं करता है संशारन संशारन वायु मंडल में उपस्थेद नमी तथा अन्य गैसों की अभिक्रियाद्वारा धातूँ को उनके अनेचिक योगिकों में रूपांतरित करने का मंद्य प्राक्रम है उधारन के लिए चांदी का बदरंग होना, लोहे में जंग लगना, कौपर पर हरी रंग का लेव चड़ना तथा लेट का अपनी चमक खोना संग्शारन की दर को प्रभावित करने वाले कारक हैं धातू की अभिक्रियाशीलिता, अशुद्धियों की उपस्थिती, वायू एवं नमी, धातू में तनाव तथा वैद्वत अभगटि की उपस्थिती जंग लगने के वैद्वत रासाइनिक सिध्धांथ इस सिध्धांथ के अनुसार लोहे के अशुद्ध सतह ऑक्सीजन तथा कारबन डायोक्साइड युक्त जल की उपस्थिती में लगू वैद्वत रासाइनिक सेल की तरह वहवाहर करता है इस प्रकार के सेल को संशारन सेल ही कहते हैं शुद्ध लुहा एनोड की तरह तथा अशुद्ध सतह कैथोड की तरह वहवाहर करता है नमी जिसमें ऑक्सीजन या कारबन डायोकसाइड खुले होते हैं वैदुत अब घटे विलियन की तरह कारे करता है एनोड पर आयरन परमाणों का आक्सी करान होता है कैथोड पर ह की घात धन आयन द्वारा इलेक्टरोन ग्रहन कर लिया जाता है हाइटोजन परमाणों घुलित आक्सीजन को अपचाईद कर देता है इस प्रकार उत्पन फेरस आयन जल से होकर आयरन की सतह पर पहुंचता है और जहां इसका वायो मंटलिये आक्सीजन द्वारा फेरिक अवस्था में आक्सी करान होता है जो जंग का निर्माण करता है संख्षारन की रोगथा संख्षारन से धातूआं की सुरक्षा की कई विधिया हैं इनमें से कुछ निमन प्रकार की है अवरोधक सुरक्षा इस विधी में एक अवरोधक फिल्म आयरन तथा वायो मंडलिये आक्सीजन तथा नवे के बीच रखी जाती है उत्सरक सुरक्षा इस विधी में आईरन सतह को किसी अधिक सक्रिय धातू की पड़से आच्छादित कर देते हैं तिन से आईरन का आच्छादन तिन बहुत कम विद्धनात्मक होता है तथा इसका वायू में संख्षारण नहीं होता है जब तिन की परत को आईरन की सतह पर आरूपित किया जाता है तो ये जंग के विरुध सुरक्षित होता है विद्ध सुरक्षा इस विधी में आईरन को कुछ अधिक विद्ध सक्रिय धातू जैसे की मैकनीशियम, जिंक तथा एलिमिनियम से संपरकित किया जाता है जन्द विरूधी विल्यनों का उप्योग ये शारिये फास्फेट तथा शारिये क्रुमेट के विल्यन है विल्यनों की शारिये प्रकृती H पिलस आयनों की उपलब्दधा को रोकती है जो आयरन के आक्सीकरण को Fe2 प्लस में पूरा करता है क्या आप जानते हैं? सामाने तापमान पर आयरन का नमी की अनुबस्तिती में सही तरा से संक्षारण नहीं होता है वैतुद अपखटन स्थाई रूप से बाल हटाने की एक मात्रविधी है जिसे खाते एवं आशद प्रशासन ने मनिता प्रदान की है सर्वु प्रथम बैटरी अलेसेंद्रों वोल्टा ने 1798 इस्वी में बनाया प्राकृतिक जल में संक्षारण की दर साधारण दातु की सतह पर जल की कती बढ़ने से बढ़ने की प्रवृत्ति हो दी है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं वैदृत अबखटे या इसके जलिये विलियन में वैदृत धारा की प्रवासे होने वाले रासायनिक अबखटन के प्राक्रम को वैदृत अबखटन कहते हैं जब किसी वैदृत अबखट को किसी विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाते हैं किसी इलेक्टृट पर निक्षेपित मुक्त या घुले पदार्थों की मात्रा वैदृत अबखट टेविलियन या गलित प्रवाहित विद्धारा की मात्रा के समानुपाती होती है जब भिन भिन वैदुद अबखट से होकर विदुद धारा की समान मात्रा को प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्टोर्डों पर मुक्त पदार्थों की मात्राएं उनके रासायनिक तुल्यान के द्रविमान के समानुपाती होती हैं बैटरी श्रेणी क्रम में जुड़े दो या तो से अधिक गेलवेनी सेलों की वैवस्था को प्रदशित करता है संग्शार और वायु मंडल में उपस्थित नमी तथा अन्य गैसों की अभिक्रिया द्वारा धातुओं को उनके अनेच्छिक योगिकों में रुपांद्रित करने का मंद प्राक्रम है लोहे के अशुद सतह आक्सीजन तथा कार्बन डायॉक्साइड युक्त जल की उपस्थिती में लगू वैदूत रासाइनिक सेल की तरह वैवहार करता है इस प्रकार के सेल को संग्शार और सेल भी कहते हैं